अब हम वर्क पर बेजिक सिंपल कॉंसेप्ट टेस्ट करते हैं तो हमारे क्वेस्टिन में एक बॉक्स पर 50 न्यूटन का फोर्स लग रहा है होरिजॉंटल से 60 डिग्री अंगल पर और इस फोर्स से कारण यह बॉक्स 3 मीटर डिस्प्लेस होता है तो इस फोर्स के द्वारा कि किये गए वर्क को आपको काल्कुलेट करना है तो यहां पर इस वीडियो को टू मिनिट्स के लिए पॉस करें और इस क्वेस्टिन को खुद से सॉल्ट करने की कोशिश करें यहां पर फोर्स के दो कॉम्पोनेंट्स लें तो हम देखेंगे कि कॉम्पोनेंट f cos theta displacement की डिरेक्शन में है अतहां WORK इस इकल्टू f cos theta into displacement होगा formula में values put करके जब हम calculate करेंगे तो हमें work done 22.5 joules के बराबर मिलेगा